भारतिये क्रिकेट कंट्रोल बोड के भावी अध्यक्त स्वरव गांगुली के टीम के मुख्य कोच रवी सास्त्री से रिस्ते भले ही ठीक ना हो लेकिन गांगुली ने कहा है कि कोच को दुवारा नियुक्ति करने की जरूरत नहीं है सास्त्री को कोच चुनने वाली एड हॉक क्रिकेट सलाहकार समीती को बोड के लोकपाल डीके जैन ने हितों में एक टक्राव में घसीता था और ऐसी संभावनाय जताई जा रही थी कि अगर सी एसी का गठन अवैद घोसित होता है तो सास्त्री की कुर्सी जा सकती है गांगली ने हाला की कहा है कि ऐसा करने की जरूरत नहीं है गांगली ने कहा मुझे नहीं लगता कि इससे सास्त्री के चैन में कुछ परिशानी आएगी मैं हाला की अस्वस्त नहीं हूँ जहां तक की हमने तब भी कोच का चैन किया जब हितो के टकराव का मुद्दा था वहीं गांगली से जब पूछा गया क्या उन्होंने बोर्ड का अध्यक्ष ते होने के बाद सास्त्री से बात की है तो कांगली ने हसते हुए कहा क्यूँ अब उन्होंने क्या किया अगर लोकपाल CAC को हितो के टकराव का दोशी मानते हैं तो सास्त्री को दोबारा नेवति करने की ज़रूरत है या नहीं इस पर प्रशासकों की समीती के अध्यक्ष विनोद राई ने टिपनी करने से मना कर दिया था राई ने आईए एनस से कहा था पहली बात तो यह कालपनिक सवाल है दूसरी बात मेरा लोकपाल के फैसले से पहले कुछ भी बोलना गलत है